नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी काजेक बर फिर से आपके अपने चैनल लेर्णिंग एंपायर पर मेरी जानी अनु के साथ और शुरू करते हैं दोस्तों हम इस कारण को जानने से कि फ्रेंच रेविलेशन आकिर हुआ क्या दोस्तों अचानक से एक अफवा पूरे के पूरे फ्रांस में फैल जाती है कि राजा ने अपनी आर्मी को ओर्डर दिया है कि कहीं पे भी यदि आपको आम लोग दिखाई दे तो उनको देखते ही गोली मारनी है अब आम लोगों के मन में इस अफवा की वज़े से बहुत जादा डर फैल गया था तो हो तक है दोस्तों फ्रांस की राजदानी पैरिस में रात के समय सारे के सारे लोग एकठा होते हैं और मिलके फैसला लेते हैं कि जहां पे भी पूरे पैरिस में इनको कार्तूस दिखाई देंगे उन कार्तूसों को ये छुपा लेंगे चुरा लेंगे जिससे मिलिटरी के पास ना तो ये कार्तूस आएंगे और ना ही ये लोग हमें मार पाएंगे इसका result क्या होता है दोस्तों की जगा जगा पे ये लोग छापे मारने लगते हैं डूड़ने लगता है कार्टूसों को पूरे फ्रांस में पूरे पैरिस में especially ये लोग फैल जाते हैं लेकिन कहीं पे भी इनको कोई कार्टूस नहीं दिखाए देता है इन दी एंड ये सभी मिलके कहा जाते हैं फोर्ट बास्तिल में यानि बास्तिल के किले में जिसकी फोटो आप यहाँ पे देख सकते हैं 14 जुलाई 1789 को ये सभी लोग बास्तिल के किले में जाते हैं और इस किले को पुरी तरह से ढूड़ते हैं कि इसमें कहीं पे कोई कार्तूस है तो नहीं लेकिन यहां भी इनको कोई कार्तूस नहीं होता है लेकिन फिर भी ये लोग इतना इस किले से नफरत करते हैं कि इस किले तूड़ता है वैसे ही फ्रांस में फ्रेंच रिवोलुशन शुरू हो जाता है तो बास्तिल is a fortress prison hated by everyone because it represents the despotic power of king लोग जो थे दोस्तों अपने राजा की निरंकुष ताकतों से बहुत जाधा परिशान हो गए थे उनकी policies से बहुत जाधा परिशान हो गए थे और अगर राजा से नफरत करने लगे तो राजा के इस शक्ति के प्रतीक इस बास्तिल के किले से भी वह नफरत करने लगे बास्तिल का क्या था दोस्तों यह एक जेल की रहा था राजा जिस भी व्यक्ति को बंदी बनाता था उसको इस जेल में बंद कर दिया जाता था तो लोगों के मन में ये था कि ये जो किला है ये राजा की शक्ति का प्रतीक है राजा से नफरत है यानि कि इस किले से नफरत है और इसी का रिजल्ट रहता है कि 14 जुलाई 1789 क्राइन को यह किला पूरी दरह से बरबाद कर दिया जाता है पहली बात तो कि दोस्तों अफवा की वज़से यह क्रांति शुरू हुई और दूसरी बात राजा ने टैक्स इतने जादा लगा दिये थे लोगों की हर चीज के उपर कि जो ब्रेड था जो आम लोग जिसको खात करने को और जो चीज वो खाते थे वो अब लगजरी आइटम बन गई यानि के वो उनकी हैसियत से बाहर चली गई लोग इससे अन्रेस्ट होगे उन्होंने क्रांति शुरू कर दी रिवलिशन शुरू हुई किसके द्वारा मिडल क्लास के द्वारा और किसके खिलाफ मोनार मिडल क्लास ने जैसे ही रिवोलिशन शुरू किया है वैसे ही लोवर क्लास का सपोर्ट मिडल क्लास को मिलने लगा इसका रिजल्ट कै रहा दोस्तों किंग लूई 16 उसको मार डाला गया और यह जो बर्बन डाइनस्टी थी उस समय फ्रांस में रूल कर रही थी तो फ्रांस ने अपने राजा को मार डाला और इस revolution से पूरी दुनिया को तीन चीजें मिली अलोग विद फ्रांस को तीन चीजें मिली liberty, fraternity and equality तो अब history को आप civics से जोइन करके देखिए होगा क्या दोस्तों कि civics में कई बार question पूछा जाता है कि भारत के सम्विदान में liberty, fraternity and equality यानि आजादी, भाईचारा और समानता ये तीनों वर्ड कहां से लिए गए हैं तो अब आप बता सकते हैं कि French Revolution से ये तीनों वर् फ्रांच से ये तीनों वर्ड लिए गए हैं तो आपको क्या करना है दोस्तों एक सब्जक्त को दूसरे सब्जक्त से जोइन करते हुए चलना है ठीक है चलिए दोस्तों ये तो था अभी तक का कि बास्तिल के किला कैसे तूटा और ये क्रांती कैसे शुरू हुई अब अग जा और राजशाही से रिलेटेट लोग सेकंड एस्टेट में नबिलिटी आते थे यानि कुलीन वर्ग यानिके आपके जो चर्ट या पादरी लोग फो सब्याते थे करदे हैं तो जो क्रांती है उसके दो में कोजिस हैं पहला है पॉलिटिकल जो कारण थे किंग लुई 16 ये व्यक्ति ये है किंग लुई 16 और जब ये राजा बनता है जब ये गद्धी समालता है तो इसको विरासत में मिलता है फ्रांस का खाली खाजाना फ्रांस जो था दोस्तों लंबे समय से लड़ रहे वार की वजह से बरबाद हो चुका था इसकी एकोनोमी बिल्कुल बरबाद हो चुकी थी तो वहीं है यहां पे लिखा हว है long years of war had drained the financial resources of France लेकिन इसने क्या किया दोस्तों कि फिर भी ये चाहता था कि Britain जो common enemy है फ्रांस का भी common enemy था अमेरिका का भी common enemy था ब्रीटें ये चाहता था कि अमेरिका को ब्रीटें की ताकतों से अजादी दिलाई जाए एक तो यह ओल्रेडी बरबाद हो चुका था इसके पास कोई पैसा नहीं था खजाने खाली हो गई थे लेकिन फिर भी इसने हैवी लोन लिया और हैवी लोन लेने के बाद अमेरिका की 13 कॉलोनी को इसने आज़ादी दिलवाई अब अमेरिका की कॉलोनी तो आजाद हो गई लेकिन बदले में फ्रांस को क्या मिला फ्रांस की गवर्मेंट को हेवी लोन्स का बोज मिला मनी लेंडर्स ने इसका फायदा उठाया ये इसको एक अपर्सुनिटी की तरह देखा और उन्होंने इंटरेस्ट को 10% तक बढ़ा दिया इससे क्या हुआ दोस्तो कि अब फ्रांस का जो गवर्मेंट का जो रिवेंट्यू था वो दो जगा में बटने लगा पहला था कि भारी चंक तो उसका इंटरेस्ट पे करने में जा रहा था और दूसरा कि जो रेगुलर एक्सपेंसिस थे आर्मी के, कोर्ट के और जगा के उनको पूरा करने में ये अमाउंट जा रही थी जो आनि कि फ्रांस का रिवेंट्यू कहां कहां जा रहा था एक तो लोन चुकाने में जा रहा था और दूसरा जो regular expenses थे उनको चुकाने में जा रहा था सिर्फ इनी दो जगाओ पे जा रहा था अब क्या होता है दोस्तों कि ये जो व्यक्ति है Louis 16 ये खुद भी भोग विलास वाला जीवन जी रहा था तो ये अपनी भोग और विलासिता में कोई कटोती नहीं कर रहा था एश वाला जीवन जी रहा था इसका अपना जीवन को अच्छा बनाने के लिए इसने क्या किया इसने और भी जादा tax impose करने शुरू कर दिये जब इसने tax impose कर दिये भारी मातरा में tax impose कर दिये तो फ्रांस की society के division के according जो tax pay करना होता था वो सिर्फ और सिर्फ third estate के लोगों को pay करना होता था और जो first और second estate के लोग थे इनको कोई tax pay नहीं करना होता था तो यानि के राज शाही और जो कुलीन वर्ग था ये लोग तो जैसे ही राजा ने tax बढ़ाया इनके ओपर कोई असर नहीं पढ़ा लेकिन third estate बुरी तरह से ब्रबाद हो गया जैसे ही राजा ने tax बढ़ाया तो वही दोस्तों आगे यहां पर mention किया हुआ है मैंने कि जो clergy and nobility था उनको exempt किया गया था tax pay करने से और feudal dues जो थे वो किसके द्वारा भरे जाते थे peasants के द्वारा peasants को force किया जाता था कि वो अपने load यानि अपने राजा की काम करें जैसे उसके घरों में काम करें उसकी field में काम करें राजा के लिए army में काम करें सड़क बनाने में काम करें तो peasants जो थे एक तो tax भी देते थे फ्यूडल dues भी चुकाते थे प्लस राजा के लिए ये काम भी करते थे तो सारा का सारा बोज जो था इन peasants पे आया हुआ था third estate के जितने भी members थे उन सभी के ऊपर taxes पे करने का बोज था तो अगर हम देखे तो financial activities जो थी फ्रांस की वो पूरी की पूरी third estate के द्वारा ही था और इन दोनों को ही पीजन्स को पे करना होता था आगे अगर मैं बात करूँ दोस्तो इकोनोमिक कोजिज की यानि आर्थिक कारण की तो क्या हुआ दोस्तों की अचानक से population का विस्पोर्ट होता है 23 मिलियन से 28 मिलियन population बढ़ जाती है जैसे ही लोगों की संख्या खाने की डिमांड बढ़ जाती है फूड की डिमांड बढ़ जाती है लेकिन सिर्फ डिमांड बढ़ती है दोस्तों प्रोडक्शन नहीं बढ़ता तो जैसे प्रोडक्शन नहीं बढ़ता है तो डिमांड के बढ़ने से प्रोडक्शन लो रहता है लेकिन अमांट जो है वो प्रोडक्शन तो दा प्राइस ऑफ ब्रेड रोज रैपिडली खाने की डिमांड बढ़ गई प्राइस इंक्रीज बट नोर दा इंकम वरकर्स तो लोगों की इंकम तो नहीं बढ़ी लेकिन खाने का पैसा बढ़ गया इससे क्या हुआ दोस्तों की अमीर और गरीब के बीच म जिससे क्या हुआ निर्वा का संकट लोगों के सामने पैदा हो गया जो थर्ड एस्टेट के लोग थे उनके सामने अब जीवन जीने का संकट आ गया इससे क्या होता है दोस्तों की जितनी परिशानिया होती है उन परिशानियों से निकल के आती है ग्रोविंग मिडल क्लास middle class जो है इसमें educated लोग होते हैं जैसे मैंने आपको बताया था वकील, court के जो officials थे, teachers भी थे, doctors, police ये सब के सब middle class का हिस्सा थे और ये सारे के सारे पढ़े लिखे थे तो इनके पढ़े लिखे थे इनके पास नए ideas थे तो middle class के इनी लोगों ने responsibility ले ली दोस्तों कि France का जो political system है, जो social system है अब उसको change करके रहना है इन लोगों को ये यकीन था, ये लोग मानते थे जो middle class के लोग थे, ये लोग मानते थे कि जनम के आधार पर मिलने वाला privilege बेकार है, वो नहीं मिलना चाहिए यानि के nobility और clergy इनको जनम के अधार पर जो privilege मिलते हैं, वो खतम होने चाहिए, बलकि privilege merit के अधार पर मिलने चाहिए यानि के जो व्यक्ति अपने काम को साबित करके जिस लायक होता है, उसके according उसको privilege मिलने चाहिए middle class के उपर दोस्तों कई सारे philosophers का प्रभाव था, जैसे कि अगर मैं आपको बताऊं, तो कुछ philosophers जैसे जोन लोग, जो थे भगवान की एक ता, यानि के चर्च ने ये बोला हुआ था कि जो आपके भगवान है, उन्होंने, हाँ मतलब चर्च ने एक अफवा फेलाई हुई थी लोगों के मन में की परमात्मा का सिध्धान्त है, और क्या कहता है, परमात्मा चर्च के तुरूर लोगों को बताता है कि लोगों को क्या करना है, तो चर्च को बहुत ज्यादा महिमा मंडित किया गया था, तो जो जोन लोग है उन्होंने चर्च की इस महिमा का खंडन किया प्लस इन्होंने मोनार्क यानि राजशाही की जो एबसुलीट राइट है जो पूरा का पूरा राजशाही का अधिकार है जैसे राजा का पूरा अधिकार की एबसुलीट अधिकार होगा राजा का तो उसकी खंडन की बात की तो इन शोट अगर मैं कहूं तो जोन लोक ने कहा कि परमात्मा का जो एकता का सिधानत आप चर्च ने दिया है कि चर्च जो सबसे बड़ा है वो नहीं माना जाएगा और दूसरा की राजा को ही सारे अधिकार होते हैं ये भी नहीं माना जाएगा तो इनके बातों का बहुत जादा मिडिल क्लाश के उपर असर पड़ा दूसरे जो आते हैं वो है रूसो रूसो ने एक ऐसी गवर्नमेंट का रूप पेश किया जो सोशल कॉंट्रेक्ट मतलब लोग और उनके रिप्रेजेंटेटिव के बीच में सोशली कनेक्शन स्थापित करने व सरकार में उन्हों ने का मॉंटंस्कूट्ट इसरकार बननी चाहिए सरकार के तीन रूप होने चाहिए और तीनों में ही बराबरी से डिवीजन होना चाहिए लैजिसलेटिव एग् утप क्या है जूडिशियरी टो यह मॉंटस्कू के द्वारा प्रपॉस किया गया हमारा फ् विन्वाइल, stay home, stay safe, God bless you all, Jai Hind.